नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से लेकर के आई हूँ technology से जुड़ी एक बड़ी अपडेट। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और जानते हैं कि क्या है वो बड़ी अपडेट।
मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के किरदार डेडपूल और स्पैम कॉल्स में क्या समानता हो सकती है? जवाब बहुत आसान है, दोनों मरते ही नहीं, कुछ भी कर लो जिंदा हो ही जाते हैं। इतना पढ़कर आपको लगेगा कि स्पैम की तुलना डेडपूल से कैसे, क्योंकि वो तो एक अच्छा किरदार है। नहीं जनाब, वो अच्छा और बुरा दोनों नहीं है। हमारे सिनेमा के दोस्त यमन के मुताबिक एंटी हीरो है, इसलिए हमारी स्टोरी में फिट बैठता है। अब जब ये कंफर्म है कि दोनों किसी ना किसी तरीके से वापस आ जाते हैं तो इनसे कैसे निपटा जाए, इसी का तरीका निकाला है whatsapp ने। डेडपूल से नहीं बल्कि स्पैम से निपटने का। वैसे तो ऐप में पहले से ही स्पैम कॉल्स और मैसेज से निपटने के कई तरीके मौजूद हैं, मगर अब इनसे सीधे लॉक स्क्रीन से ही निपटा जा सकेगा। अनजान नंबर्स को फ़ोन की लॉक स्क्रीन से ही ब्लॉक किया जा सकेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि स्पैम मैसेज और कॉल ब्लॉक करने के कई तरीके ऐप में पहले से ही दे रखे हैं। अनजान नंबर से आने वाले मैसेज को सिर्फ ब्लॉक ही नहीं किया जा सकता, बल्कि इनको रिपोर्ट भी किया जा सकता है, जो आपके साथ कई और लोगों ने ऐसा किया भी होगा। तो ऐप का एल्गोरिदम इनको पकड़ लेता है और फिर उस नंबर को ब्लॉक कर देता है। अनजान नंबर से आने वाले कॉल के लिए तो साइलेंस अननोन कॉलर्स का भी फीचर है, लेकिन जैसे हमने कहा इसके लिए मशक्क़त करनी पड़ती है। बोले तो अनजान नंबर की डिटेल में जाओ, फिर रिपोर्ट एंड ब्लॉक का ऑप्शन तलाशो और फिर बटन प्रेस करो। ऐसा हर कोई नहीं करता, मगर whatsapp की सलाह माने तो ऐसा करना चाहिए। जो सलाह नहीं माननी है तो अब उसके लिए whatsapp का एक नया फीचर हाजिर है। नए फीचर के आने के बाद जैसे ही मोबाइल की लॉक स्क्रीन पर किसी अनजान नंबर से मैसेज दिखेगा तो रिप्लाई के साथ ब्लॉक का ऑप्शन भी दिखेगा। इतना ही नहीं, जो आपने ब्लॉक प्रेस कर दिया तो ब्लॉक एंड रिपोर्ट का ऑप्शन भी लॉक स्क्रीन पर आप देख लीजिए। आगे मर्जी आपकी, वैसे हमारी सलाह रहेगी कि ब्लॉक एंड रिपोर्ट दोनों ही कर दीजिए। स्पैम रिपोर्ट होने से सिर्फ आपका नहीं, दुनिया जहां का भी भला होगा।
तो आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं और अपनों के बीच इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि और भी लोग जागरूक हो सकें। technology भरी अपडेट के लिए Safal Raho डॉट कॉम को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ अगली वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।